रतलाम के जावरा में लोका यूगट ने एक जिला शिक्षक अधिकारी को एक निजी स्कूल संचालक से रिश्वत लेते रंगे हातों पकड़ा है सिक्षके नाम पर कलंग बनाई अधिकारी स्कूल की मानेता समापत करने की धमकी दे कर रिशवत मांग रहा था मामला रतलाम जिले के जावरा का है जहां साई पब्लिक स्कूल के संचालक सुखदेव पांचाल से ये जिला सिक्षक अधिकारी 30,000 रुपे की डिमाइन कर रहा था धमकी भी दी थी कि अगर रुपे नहीं मिले तो स्कूल की मानिता रत कर दूँगा सुखदेव पांचाल ने इसकी शिकायत लोकायुक्त उज्जेन सकी और DSP शेलेंदर सिंग ठाको ने टीम बना कर D.O. रमिश्वर चौहान सहाब को रिश्वत के नोटों के साथ रंगे हातों धरदबोचा आप हमें फेस्बूक और यूटूब पर भी मैसेज कर सकते हैं इंडिया फर्स न्यूज गूगल प्ले स्टोर पर भी उपलब है तो आज इस अप को डाउनलोड करें और बैल आइकन दबाकर हमें सब्सक्राइब करना ना भूले हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और लेटेस्ट अपडेट के लिए बैल आइकन पर क्लिक करें